हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों आप सभी लोग की तैयारी अच्छी चल रही होगी और अच्छी चलनी चाहिए, क्योंकि आप सभी लोग का डेली बेस पे प्रोवाइड किया जा रहा है सभी सेट। अभी आज का जो वीडियो होने वाला है ये आपका टोक्यो पैरालंपिक से संबंधित आपका क्वेश्चन, फिर जो आपका टॉपिक कंप्लीट कराया जाएगा। ये आपका eduteria का बुक है, आप सभी को पता ही हो गया होगा। eduteria में आपका 500 करीबन देखा जाए तो इसमें आपका 900 क्वेश्चन दिया गया है। अभी साढ़े तीन सौ करीबन सेट आपका कम, आ, मतलब साढ़े तीन सौ क्वेश्चन आपका करवा दिया गया है। अभी इसमें आपको टोटल अठारह सेट दिया गया है, ठीक है। और हाँ, अगर आप pdf इसका डाउनलोड करना चाहते हैं तो pdf का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पूरा बुक को ही आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको 900 क्वेश्चन भी मिलेगा और आपका जो टॉपिक बाय टॉपिक दिया गया है सभी आपको मिल जाएगा पूरा HD quality में। तो उसको डाउनलोड करना ना भूलिएगा, ठीक है। तो आज का टॉपिक आपका होने वाला है टोक्यो पैरालंपिक 2020। इसमें देखिए क्वेश्चन पक्का एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप सब लोग याद रखिएगा। मैं आपको इसी वीडियो के माध्यम से पूरा चीज़ें कवर करा दूंगा और याद भी करा दूंगा, इतना बार मैं आपको रिपीट कर दूंगा। तो बस आप वीडियो पे बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए पहला पॉइंट देखते हैं कि सोलहवां ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेल का आयोजन 24 अगस्त से लेकर के 5 सितंबर 2021 के मध्य में टोक्यो जापान में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? टोक्यो जापान में हुआ था। कब से कब के बीच में हुआ था? तो 24 अगस्त से लेकर के 5 सितंबर 2021 के मध्य में हुआ था। ये इसमें कुल कितने दिन समय लगा था? तो कुल टोटल तेरह दिन लगा था। और इसका शुभंकर क्या था? तो सोमाइटी था। याद रखिएगा सोमाइटी कौन सा था? तो सोलहवां ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेल था। तो आप इसको इतना समझ सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं कि टोक्यो पैरालंपिक मोटो क्या था? तो united by emotion. Tokyo Paralympic motto याद रखिएगा यूनाइटेड बाय इमोशन था आपका, यहाँ पे यूनाइटेड बाय इमोशन था। उद्घाटन समारोह थीम क्या था? Moving forward we have wing. Moving forward we have wings आपका यहाँ पे हो जाएगा उद्घाटन समारोह थीम। अब इसमें कुल टोटल कितने देश भाग लिए थे? तो एक सौ बासठ देश इसमें भाग लिए थे। शरणार्थी पैरालंपिक टीम और राष्ट्रीय ओलंपिक राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति सहित इसमें कुल एक सौ बासठ भाग लिए थे। अब यहाँ पर बोला गया कुल खेलों की संख्या कितनी थी? तो कुल खेलों की संख्या इसमें बाईस था। कितना? बाईस खेलों की संख्या थे। अगला है कि इस बार टोक्यो पैरालंपिक में दो नए खेल शामिल किए गए हैं, बैडमिंटन एवं ताइक्वांडो। और अगर पूछा जाए कि टोक्यो ओलंपिक में कितने सेल कितने खेल शामिल किए गए थे, तो टोक्यो ओलंपिक में चार खेल और टोकियो पैरालंपिक में दो खेल शामिल किए गए थे, ठीक है। टोक्यो उन्नीस सौ चौंसठ के बाद दूसरी बार पैरालंपिक खेलों का मंच करने वाला पहला शहर बना है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ चौंसठ के बाद। अगला है कि टोक्यो पैरालंपिक में पांच देशों ने पहली बार भाग लिया था, उस नाम याद रखिएगा भूटान, मालदीव, सेंट विसेंट, पराग्वे और ग्रेना ग्रेनाडिनेस हो जाएगा। टोक्यो पैरालंपिक में पांच देश भाग लिए थे आपका Bhutan, Maldives, Saint Vincent, Paraguay और ग्रेनाडिनेस हो जाएगा। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, ठीक है। कुल इक्कीस देशों ने कोविड कोविड एवं क्वालिफाई न करने के कारण टोक्यो पैरालंपिक में भाग नहीं भाग नहीं लिया था। अगर पूछा जाए कि कोविड के कारण पैरालंपिक में कितने देशों ने भाग नहीं लिया था, तो कुल इक्कीस देशों ने भाग नहीं लिया था कोविड के कारण, कोविड एवं क्वालिफाई नहीं क्वालिफाई न करने के कारण, ठीक है। अगला है कि ऑस्ट्रेलियाई साइकिलिंग प्रीज ऑस्ट्रेलियाई साइकिलिंग पीज गेक्रो पीज ग्रेको ने टोक्यो पैरालंपिक खेलों का पहला स्वर्ण पदक जीता था। किसने? तो पीज ग्रेको, याद रखिएगा टोक्यो पैरालंपिक में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता था? तो आपका उत्तर हो जाएगा पीज ग्रेको, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, ठीक है। पैरालंपिक खेलों का पैरालंपिक खेलों में भारत का देखा जाए कुछ कुछ जो आपका इंपॉर्टेंट क्या फैक्ट दिया गया है इसको हम देखेंगे। इसमें बोला गया है कि जो इसका थीम क्या था, तो कर दे कमाल तू, जो दिवंगत क्रिकेटर खिलाड़ी संजीव सिंह द्वारा रचित एवं गाया गया था। कौन सा थीम था? कर दे कमाल तू, टोक्यो पैरालंपिक का दिव्यांग दिव्यांग क्रिकेटर खिलाड़ी संजीव सिंह द्वारा रचित गाया गया था, कर दे कमाल तू। अगला है कि टोक्यो पैरालंपिक में भाग लेने वाले कुल भारतीय खिलाड़ी कितने थे? तो चौवन थे यहाँ पे, जिन्होंने नौ खेलों हिस्सा लिया था, नौ खेल में हिस्सा लिए थे। इनमें चालीस पुरुष और चौदह महिला थी, याद रखिएगा चालीस पुरुष और चौदह महिला थी शामिल हुए थे, ठीक है। भारत का पैरालंपिक खेलों में यह सबसे बड़ा दल था, याद रखिएगा सबसे बड़ा यह पैरालंपिक खेलों में भारत का सबसे बड़ा दल था। उद्घाटन समारोह में अगर पूछा जाए कि ध्वजवाहक कौन था, तो टेकचंद जेवलिन जेवलिन थ्रो हो जाएगा, टेकचंद जेवलिन थ्रो। अगला कि मरियप्पन थंगावेलु कोविड नाइन्टीन संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने के कारण वे भारतीय दल के उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक नहीं बन पाए थे। अगर ये पूछा जाएगा टोक्यो टोक्यो पैरालंपिक में किसने कोविड नाइन्टीन के संक्रमित होने के कारण ध्वजवाहक के समय कौन आ, मतलब भाग नहीं ले पाया था, तो आप याद रखिएगा मरियप्पन थंगावेलु, याद रखिएगा मरियप्पन थंगावेलु। अगला है कि समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन था, तो अवनी लेखारा, निशानेबाजी से संबंधित थे अवनी लेखारा। समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन था, तो अवनी लेखारा निशानेबाजी से। अगला है कि हरविंदर सिंह एवं विवेक चिकारा टोक्यो पैरालंपिक में क्वालिफाई करने वाले पहले तीरंदाज बने थे। कौन है? तो हरविंदर सिंह और विवेक चिकारा टोक्यो पैरालंपिक में क्वालिफाई करने वाले पहले तीरंदाज कौन बने थे, तो हरविंदर सिंह और विवेक चिकारा, ठीक है। अगला कि बैडमिंटन खिलाड़ी पलक कोहली उन्नीस वर्ष टोक्यो पैरालंपिक में भाग लेने वाले सबसे युवा खिलाड़ी बनी हैं। कौन? तो पलक कोहली, याद रखिएगा पलक कोहली बैडमिंटन में, याद रखिएगा बैडमिंटन खिलाड़ी पलक कोहली उन्नीस वर्ष टोक्यो पैरालंपिक में भाग लेने वाली सबसे युवा खिलाड़ी बनी है। तो कौन? पलक कोहली किससे संबंधित है? तो ये आपका बैडमिंटन खिलाड़ी से है, ठीक है। अगला देखते हैं कि प्राची यादव भारत की पहली महिला खिलाड़ी हैं जिन्होंने पैरा कैनोइंग पैरा कैनोइंग यानी नौकायान में भाग लिया था। कौन? तो प्राची यादव, जो नाव चलाने वाला होता है उसमें भाग लिया था प्राची यादव ने।
अगला कि टोक्यो पैरालंपिक में भारत के लिए पहला जो रजत पदक आया था भाविना बेन पटेल ने टेबल टेनिस में जीता था। आइए भी पूछा जा सकता है कि जो भाविना बेन पटेल है किससे संबंधित है, तो टेबल टेनिस से, याद रखिएगा टोक्यो पैरालंपिक में। अगला अगला है कि टोक्यो पैरालंपिक में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक अवनी लेखारा ने 10 मीटर एयर राइफल में जीता था। ये पूछा जा सकता है कि टोक्यो पैरालंपिक में आ, सबसे पहला जो भारत का पदक आया था किसमें, स्वर्ण पदक में, तो कौन लाया था, तो अवनी लेखारा 10 मीटर एयर राइफल में, याद रखिएगा। अगला है कि भारत ने अब तक का सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और 19 मेडल याद याद रखिएगा, पाँच आपका गोल्ड मेडल, आठ आपका सिल्वर और छः आपका ब्रॉन्ज जीत करके पदक तालिका में चौबीसवां स्थान प्राप्त किया था। अगर आपसे पूछा जाए कि टोक्यो ओलंपिक में पदक तालिका में भारत का कौन सा स्थान था, तो इसका दुगना कर देंगे अड़तालीसवां स्थान था। अगर इसका आप आधा कर देंगे तो आपका चौबीसवां स्थान आ जाता है पैरा ओलंपिक का, ठीक है। चलिए अब टोक्यो पैरालंपिक में भारतीय पदक विजेता देखते हैं, ठीक है, कौन कौन से, इनका इमेज वगैरह भी दिया गया है, आप अच्छे से देख पाएंगे। अवनी लेखारा देखते हैं, अवनी लेखारा का स्वर्ण पदक और कौन से, यहाँ पे 10 metre air rifle standing S H one में स्वर्ण पदक और 50 मीटर एयर राइफल स्टैंडिंग में कांस्य पदक जीता था। इन्होंने दो पदक जीता था। पैरालंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। फाइनल में दो सौ उनचास दशमलव छः अंक बना करके विश्व रिकॉर्ड की बराबरी कर ली थी। ये जयपुर राजस्थान की रहने वाली हैं। अगर ये पूछा जाए कि आपका जो अवनी लेखरा है कहाँ की रहने वाली है, तो राजस्थान जयपुर हो जाएगा, सॉरी हाँ राजस्थान जयपुर, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अब यहाँ पे हम देखेंगे मनीष नरवाल, जो स्वर्ण पदक इन्होंने भी जीता है। इन्होंने पी फोर मिक्स्ड पचास metre pistol S H one श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता था। इन्होंने फाइनल में 218 का स्कोर किया था। इनका संबंध हरियाणा से है, मनीष नरवाल हरियाणा, याद रखिएगा नरवाल हरियाणा। अगला है प्रमोद भगत स्वर्ण पदक। प्रमोद भगत स्वर्ण पदक इन्होंने बैडमिंटन के पुरुष एकल एस एल थ्री श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता था। कौन सा श्रेणी में, तो एस एल थ्री में स्वर्ण पदक जीता था। और पैरालंपिक खेलों में बैडमिंटन प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं, तो कौन, बैडमिंटन श्रेणी में प्रमोद भगत, याद रखिएगा स्वर्ण पदक। अगला है कि सुमित अन, आ, सुमित अंतिल स्वर्ण पदक, जैवलिन थ्रो भाला फेंक में पी सिक्सटी फोर वर्ग में स्वर्ण फाइनल में sixty eight point five five metre वाला भाला फेंक करके वर्तमान विश्व रिकॉर्ड बनाया है। कौन, तो सुमित अंतिल। इनका संबंध सोनीपत हरियाणा राज्य से है। अगला है बात करेंगे कृष्णा नागर, जो स्वर्ण पदक इन्होंने भी जीता है। इन्होंने बैडमिंटन प्रतियोगिता के पुरुष एकल एस एच सिक्स में स्वर्ण पदक जीता है। बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे खिलाड़ी बने हैं। इनका संबंध जयपुर राजस्थान से है। नाम क्या है, कृष्णा नागर। स्वर्ण पदक इन्होंने भी जीता है, किसमें, तो बैडमिंटन में स्वर्ण पदक दूसरे दूसरे खिलाड़ी बने हैं, यानी सेकेंड प्लेयर बने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे हम, यहाँ पे यार दूसरा इमेज आना चाहिए ना, थोड़ा सा नीचे देखते हैं तब आपका देखेंगे, ठीक है। यहाँ से शुरू करेंगे।
चलिए आगे देखते हैं अगला क्या है कि भाविना बेन पटेल, ये रजत पदक इन्होंने जीता है। यह मेहसाना गुजरात की पैरा एथलीट और टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। इन्होंने कक्षा चार कक्षा चार टेबल टेनिस में रजत पदक जीता है। याद रखिएगा, कक्षा चार टेबल टेनिस में रजत पदक जीता है तो भाविना बेन पटेल रजत, ठीक है। अगला है योगेश कथुनिया रजत, इनका संबंध नई दिल्ली से है। इन्होंने पुरुषों की discus throw F fifty six स्पर्धा में रजत पदक जीता है। तो नाम क्या था? योगेश कथुनिया, याद रखिएगा। अब बात करेंगे देवेंद्र झाझरिया रजत पदक। देवेंद्र झाझरिया, इनका संबंध चारू राजस्थान से है। इन्होंने पुरुषों की जैवलिन थ्रो भाला फेंक के एफ फोर्टी सिक्स स्पर्धा में रजत पदक जीता है। पैरालंपिक खेल में तीन पदक जीत करके वे भारत के सबसे सफल पैरालंपिक खिलाड़ी बन गए हैं। नाम क्या है? देवेंद्र झाझरिया, ठीक है। अगला है कि निषाद कुमार रजत, याद रखिएगा इन्होंने रजत पदक जीता है। इनका संबंध ऊना हिमाचल प्रदेश से है। इन्होंने पुरुषों की ऊंची कूद टी फोर्टी सेवन श्रेणी में दो दशमलव जीरो सिक्स मीटर जंप करके एशिया रिकॉर्ड बना करके रजत पदक जीता है। तो इनका नाम है निषेध कुमार रजत, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, सभी पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण है। मरियप्पन थंगावेलु, इन्होंने रजत जीता जीता है। इनका संबंध सेलम तमिलनाडु से है। इन्होंने पुरुषों की ऊंचाई कूद यानी पुरुषों की ऊंची कूद टी फोर्टी टू श्रेणी में रजत पदक जीता है। 2016 के रियो ओलंपिक में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था, इस बार इन्होंने रजत जीता है। अगला है कि प्रवीण कुमार रजत, इन्होंने इनका संबंध नोएडा उत्तर प्रदेश से है और इन्होंने पुरुषों की ऊंची कूद टी सिक्सटी फोर श्रेणी स्पर्धा में रजत पदक जीता है। इस प्रकार से इनका नाम आप सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखेंगे विभिन्न, यहाँ पे थोड़ा सा और यहाँ पे है, यहाँ पे दिया गया है कि सुहास यतिराज रजत, इनका संबंध हायसन कर्नाटक से है। इन्होंने पुरुष एकल की बैडमिंटन प्रतियोगिता में एस एल फोर श्रेणी में रजत पदक जीता है। वे पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाले पहले आई ए एस अधिकारी बने हैं। वर्तमान में गौतम बुद्ध नगर नोएडा के जिलाधिकारी भी है ये। तो कौन? सुहास यतिराज। ये महत्वपूर्ण थोड़ा सा बन जाता है क्योंकि ये आई ए एस अधिकारी भी हैं, ठीक है। 2016 में उत्तर प्रदेश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान यश भारतीय से सम्मानित भी हैं ये इन्होंने। अगला है कि सिंहराज अधाना रजत और कांस्य, इनका संबंध फरीदाबाद हरियाणा से है। इन्होंने मिश्रित पाँच पचास metre pistol S H one श्रेणी में रजत पदक तथा पुरुषों की P one ten metre air pistol S H one में कांस्य पदक जीता है। तो नाम है सिंहराज अधाना, ठीक है। अगला है शरद कुमार कांस्य पदक, इनका संबंध मुजफ्फरपुर बिहार में है और बिहार से है। इन्होंने पुरुषों की पुरुषों की ऊंची कूद में टी फोर्टी टू श्रेणी में कांस्य पदक जीता है, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। हरविंदर सिंह कांस्य पदक, इनका संबंध हरियाणा राज्य से है। इन्होंने पुरुष एकल रिकर्व तीरंदाजी तीरंदाजी में कांस्य पदक जीता है। अगला है कि मनोज सरकार कांस्य पदक, इनका संबंध रुद्रपुर उत्तराखंड से है। इन्होंने बैडमिंटन प्रतियोगिता में एस एल थ्री श्रेणी में कांस्य पदक जीता है, नाम है मनोज सरकार।
अगला है कि सुंदर सिंह गुर्जर कांस्य पदक, इनका संबंध देखा जाए तो आपका करौली राजस्थान से है। इन्होंने इन्होंने पुरुषों के जैवलिन थ्रो भाला फेंक में पी सिक्सटी फोर स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। अब यहाँ पे देखेंगे विभिन्न खेलों में भारत का पदक देखेंगे और इसमें क्या क्या है। तो देखिए खेल स्वर्ण रजत कांस्य कुल दिया गया है, ठीक है। तो बैडमिंटन में देखा जाए तो करीबन यहाँ पे भारत का बोला गया है, तो बैडमिंटन में दो रजत, दो स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य, टोटल चार। निशानेबाजी में दो स्वर्ण, एक रजत, दो कांस्य, टोटल पाँच आपका आया था निशानेबाजी में। और बात करेंगे जैवलिन थ्रो में एक आपका स्वर्ण आया था, एक रजत आया था, एक कांस्य आया था, टोटल आपका तीन आया था। और ऊंची कूद में आपका यहाँ पे स्वर्ण नहीं आ पाया था, आपका रजत आया था तीन, कांस्य आया था एक, और टोटल आपका यहाँ पे चार हो जाता है। तीरंदाजी की बात करें तो यहाँ पर भी एक आया था आपका यहाँ पे कौन सा, तो कांस्य आया था। टेबल टेनिस में आपका रजत एक ही आया था और डिस्कस थ्रो में भी आपका रजत ही आया था, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए ये महत्वपूर्ण बन जाता है आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पे बोला गया है पदक तालिका पैरालंपिक 2020 देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपको तीन चीज़ें याद करके रखना है, एक आपको पहला, दूसरा और आपको भारत का स्थान याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखा जाए तो पैरालंपिक में देखा जाए तो आपका पहला स्थान किसका, चीन है। अगर बात करें हम टोक्यो टोक्यो ओलंपिक के बारे में तो पहला स्थान किसका था, अमेरिका का था। तो यहाँ पे छियानवे स्वर्ण, साठ रजत, इक्यावन आपका कांस्य, टोटल दो सौ सात कुल पदक जीता गया था चीन के द्वारा। और दूसरा आपका है ग्रेट ब्रिटेन, इकतालीस स्वर्ण, अड़तीस रजत और पैंतालीस आपका कांस्य, टोटल एक सौ चौबीस आपका यहाँ पे आया था कुल पदक। लेकिन हम यहाँ पे भारत का देखेंगे, भारत का स्थान आपका चौबीसवां है, पाँच आपका यहाँ पे आया था गोल्ड मेडल और आपका यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं कि रजत आया था कितना, आठ, और आपका कांस्य आया था छः, और आपका टोटल यहाँ पे उन्नीस मतलब टोटल आपका पदक आया था। अगर यही पूछा जाए कि आपका पदक तालिका में ओलंपिक का 2020 में भारत का स्थान क्या था, तो भारत का स्थान अड़तालीसवां है और पैरालंपिक में देखा जाए तो आपका यहाँ पे चौबीसवां स्थान हो जाता है। तो आपका ये आपको क्लियर हो गया होगा। और अगला जो आपका टॉपिक होगा, यानी जो इसके आगे का वीडियो आएगा, वो आपका आएगा वीडियो 2021 में चर्चित पुरस्कार। यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन बनता है। सभी चीज़ों को मैं दोबारा रिपीट करके आपको कवर करा दूंगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी लगा होगा कि इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी कर दिया कीजिए, ताकि आप सभी लोग शेयर करते हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।